जय श्री राधे भक्तों, आज हम आपके लिए यहाँ पर लेकर आए हैं आदि शंकराचार्य जी द्वारा रचित उमा महेश्वर स्तोत्र हिंदी अर्थ के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। नमः शिवाभ्याम नव यौवनाभ्याम परस्पराश्लिष्ट पुरर्धराभ्याम नगेंद्र कन्या वृषकेतनाभ्याम नमो नमः शंकर पार्वतीभ्याम। अर्थात मैं भगवान शिव और देवी पार्वती को नमन करती हूँ, जो हमेशा के लिए युवा हैं, जो प्यार से एक दूसरे को गले लगाते हैं। पर्वत हिमवंत की प्यारी बेटी भगवान जिनके ध्वज में एक बैल का प्रतीक हैं। मैं आपको बार बार नमन करता हूँ भगवान शिव और देवी पार्वती। नमः शिवाभ्याम सरसोत्वाभ्याम नमस्कृताभीष्ट वर प्रदाभ्याम नारायणेन चित पादुकाभ्याम नमो नमः शंकर पार्वतीभ्याम। अर्थात मैं भगवान शिव और देवी पार्वती को नमन करता हूँ, जिनके लिए सभी हर्षपूर्ण तपस्या की जाती है, जो केवल एक नमस्कार द्वारा वांछित सभी वरदानों को प्रदान करते हैं, जिनके पास गौरवशाली पैर हैं और जिनकी पूजा भगवान नारायण करते हैं। मैं आपको बार बार नमन करता हूँ भगवान शिव और देवी पार्वती। नमः शिवाभ्याम वृषवाहनाभ्याम वरिंचि विष्टिवंद्र सुपूजिताभ्याम विभूति पाटि रवि लेपनाभ्याम नमो नमः शंकर पार्वतीभ्याम। अर्थात मैं भगवान शिव और देवी पार्वती को नमन करता हूँ, जिनके वाहन के रूप में पवित्र बैल है, जिनकी भगवान ब्रह्मा, भगवान विष्णु और इंद्र के द्वारा श्रद्धा पूर्वक पूजन किया जाता है, जिनके शरीर पर पवित्र राख और चंदन का लेप लगाया जाता है। मैं आपको बार बार नमन करता हूँ भगवान शिव और देवी पार्वती। नमः शिवाभ्याम जगदीश्वराभ्याम जगतपतिभ्याम जय विग्रहाभ्याम जम्भारी मुख्यैरभिवंदिताभ्याम नमो नमः शंकर पार्वतीभ्याम। अर्थात मैं भगवान शिव और देवी पार्वती को नमन करता हूँ, जो ब्रह्मांड के स्वामी हैं, जो समस्त लोकों के राजा विजय स्वरूप के समान हैं, वज्र के भगवान यानी इंद्र और अन्य प्रमुख लोगों द्वारा जिन्हें नमस्कार किया जाता है। मैं आपको बार बार नमन करता हूँ भगवान शिव और देवी पार्वती। नमः शिवाभ्याम परमौषधाभ्याम पंचाक्षरी पंजर रंचिताभ्याम प्रपंच सृष्टि स्थिति संयताभ्याम नमो नमः शंकर पार्वतीभ्याम। अर्थात मैं सभी मुद्दों के लिए सर्वोच्च औषधि भगवान शिव और देवी पार्वती को नमन करता हूँ। पंचाक्षरी मंत्र से भरे हुए स्थान में रहने से कौन प्रसन्न होता है?
जो संसार की उत्पत्ति, पालन और प्रलय के पीछे हैं, मैं आपको बार बार नमन करता हूँ भगवान शिव और देवी पार्वती। नमः शिवाभ्याम मति सुंदराभ्याम अत्यंत मासक्त हृदयाम्बुजाभ्याम अशेष लौकिक हितंकराभ्याम नमो नमः शंकर पार्वतीभ्याम। अर्थात मैं भगवान शिव और देवी पार्वती को नमन करता हूँ, जो अपनी सुंदरता और सुंदरता में मुग्ध हैं, जो सभी के लिए अत्यधिक आसक्त हैं, हृदय कमल के समान हैं, जो सदैव सभी लोगों के लोगों का भला करते हैं। मैं आपको बार बार नमन करता हूँ भगवान शिव और देवी पार्वती। नमः शिवाभ्याम कलिनाशनाभ्याम कंकाल कल्याण वपुर्धराभ्याम कैलाश शैल स्थित देवताभ्याम नमो नमः शंकर पार्वतीभ्याम। मैं भगवान शिव और देवी पार्वती को नमन करता हूँ, जो इस कलयुग के बुरे कर्मों का नाश करते हैं। दिव्य जोड़ी में जहां एक ओर कंकालों का वर्ण करते हैं, वहीं दूसरी ओर सुरुचिपूर्ण कपड़ों के साथ देवी निवास करती हैं। कैलाश पर्वत पर निवास करने वाले महान देवता और देवी, मैं आपको बार बार नमन करता हूँ भगवान शिव और देवी पार्वती। नमः शिवाभ्याम शुभापहाभ्याम अशेष लौकिक विशेषिताभ्याम अकुंठिताभ्याम स्मृति संभृताभ्याम नमो नमः शंकर पार्वतीभ्याम। अर्थात मैं भगवान शिव और देवी पार्वती को नमन करता हूँ, जो अशुभता का नाश करते हैं, जो सभी लोकों और उनके प्राणियों में सर्वोच्च और विशेष महत्व रखते हैं, जिनके शक्तियों की कोई सीमा नहीं, जिन तक स्मृति का पालन करके पहुंचा जा सके, यानी शास्त्र जिसमें आजीविका पर दिशा निर्देश शामिल हैं। मैं आपको बार बार नमन करता हूँ भगवान शिव और देवी पार्वती। नमः शिवाभ्याम रथवाहनाभ्याम रवीन्दु वैश्वानर लोचनाभ्याम राकाश शंकाभ मुखाम्बुजाभ्याम नमो नमः शंकर पार्वतीभ्याम। अर्थात मैं भगवान शिव और देवी पार्वती को नमन करता हूँ, जो दिव्य रथ पर विराजमान हैं, जिनकी आंखें सूर्य, चंद्रमा और अग्नि हैं, जिनका कमल जैसा मुख पूर्णिमा के समान है। मैं आपको बार बार नमन करता हूँ भगवान शिव और देवी पार्वती। नमः शिवाभ्याम जटिलंधराभ्याम जरामृतिभ्याम च विवर्जिताभ्याम जनार्दनाब्जोद्भव पूजिताभ्याम नमो नमः शंकर पार्वतीभ्याम। अर्थात मैं भगवान शिव और देवी पार्वती को नमन करता हूँ, जिनके बाल उलझे हुए हैं, जो वृद्धावस्था और मृत्यु से अप्रभावित रहते हैं। जनार्दन यानी भगवान विष्णु और कमल यानी भगवान ब्रह्मा से पैदा हुए व्यक्ति द्वारा पूजा की जाती है। मैं आपको बार बार नमन करता हूँ भगवान शिव और देवी पार्वती।
नमः शिवाभ्याम विषमेक्षणाभ्याम विल्वच्छदामल्लिकादामभृद्भ्याम शोभावती शांतवतीश्वराभ्याम नमो नमः शंकर पार्वतीभ्याम। अर्थात मैं भगवान शिव और देवी पार्वती को नमन करता हूँ जिनकी तीन आंखें हैं, बिल्वपत्र और मल्लिका के फूलों से बनी मालाओं से सुशोभित। कौन है शोभवती जो दैदीप्यमान दिखते हैं और संथावतेश्वर यानी भगवान जो महान शांति के साथ हैं। मैं आपको बार बार नमन करता हूँ भगवान शिव और देवी पार्वती। नमः शिवाभ्याम पशुपालकाभ्याम जगत्त्रयी रक्षण बद्धभ्याम समस्त देवासुर पूजिताभ्याम नमो नमः शंकर पार्वतीभ्याम। अर्थात मैं भगवान शिव और सभी प्राणियों के रक्षक देवी पार्वती को नमन करता हूँ, जो तीनों लोकों की रक्षा में समर्पित हैं, सभी देवों और असुरों द्वारा पूजित दिव्य जोड़ी। मैं आपको बार बार नमन करता हूँ भगवान शिव और देवी पार्वती। स्तोत्रम त्रिसंध्यम शिव पार्वतीभ्याम भक्त्या पठेद वा दशकम नरो यः स सर्व सौभाग्य फलानि भुंक्ते शतायुरान्ते शिवलोकमेति। अर्थात भगवान शिव और देवी पार्वती पर तीन संध्या यानी सुबह, दोपहर और शाम के दौरान इस उमा महेश्वर स्तोत्र का पाठ करना चाहिए। जो भक्त इन बारह श्लोकों का पाठ करता है वह जीवन में सभी प्रकार के सौभाग्य प्राप्त करता है। ऐसे प्राणी सौ वर्ष तक जीवित रहेंगे और अंत में शिवलोक को प्राप्त करेंगे। इति श्री शंकराचार्य कृत उमा महेश्वर स्तोत्रम संपूर्णम। नमो नारायण।